ओके, अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ओके, आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे आपको देख रहे होंगे कि मैं आपको डिज़ाइन दिखा रही हूँ। बॉर्डर डिज़ाइन जो होते हैं, जो असाइनमेंट्स में यूज़ होते हैं, प्रोजेक्ट्स वगैरह में यूज़ होते हैं, चार्ट्स जो हैं क्लासेस में, स्कूल्स वगैरह में या फिर कॉलेजेस वगैरह में यूज़ होते हैं, तो मैं आपको उनके आइडियाज़ बता रही हूँ। यहाँ पे ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये पहले मैं अपलोड कर चुकी हूँ अपनी वीडियोस के अंदर, उनको डिटेल के अंदर मैं बता चुकी हूँ। वहाँ पे मैंने वॉइस ओवर नहीं की, बस दिखा रही हूँ आपको। तो यहाँ पे मैं फ़र्स्ट टाइम अपनी वॉइस ओवर कर रही हूँ। मैंने पहले अपने सिक्सटी डिज़ाइन जो हैं वो आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर एक एक करके। तो आज जैसे कि आप देख सकते हैं कि उन डिज़ाइन को जो है मैंने कैसे जो है वो क्रिएट किया हुआ है। आप अगर आपको समझ नहीं आई तो आप मेरी पहली वीडियोस जो हैं वो जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जैसे कि आप देख सकते हैं कि डिफरेंट डिज़ाइन है, कोई भी डिज़ाइन जो है वो एक दूसरे जैसा नहीं है। मैं उनको हमेशा जो है वो डिफरेंट करने की कोशिश करती हूँ ताकि जो है वो नए नए आइडियाज़ आपके सामने आ सकें। जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि दोनों कॉर्नर्स पे जो है वो सेम मैंने ड्रॉ करने की कोशिश की है। ड्रॉ करने को सिर्फ हम ड्रॉ करने की कोशिश ही कर सकते हैं क्योंकि हम एक रोबोट नहीं है, ना कि हम कंप्यूटर कंप्यूटर हैं जिसको हम मतलब कि एक को कॉपी किया देन पेस्ट कर दिया। तो बस कोशिश होती है कि हैंडमेड होते हैं। ये मैंने हर चीज़ जो है वो हैंड पहले अपना ड्रॉ करती हूँ पेंसिल के साथ, देन उसको कलर करने की कोशिश करती हूँ हाईलाइट करके। तो यहाँ पे मैंने फोर कॉर्नर्स पे सेम करने की कोशिश की है। आप अगर गौर करेंगे तो हर फ्लावर जो है वो एक दूसरे से डिफरेंट होता है, लेकिन अगर हम गौर ना करें तो इतना मतलब कि डीपली ना जाएं तो सबसे जो है वो सेम लगते हैं। तो यहाँ पर फ्लावर्स हैं, उसको लव करने की कोशिश की है। यहाँ पर दोनों कॉर्नर्स पे जो कि मैंने एक डिफरेंट जो कलर्स देने की कोशिश की है, पैरेट के साथ थोड़ा सा रेड कलर है, थोड़ा सा डार्क ग्रीन कलर है। यहाँ पर एक बुके टाइप है, लेकिन उस फ्लावर्स नहीं, वहाँ पे मैंने एक हार्ट बनाने की कोशिश की है, तो वो एक डिफरेंट वे में चला जाता है। यहाँ पर मैंने दोनों कॉर्नर्स पे आपको ड्रॉ करने की कोशिश की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिंपल लुक दी है, कोई दूसरा नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चारों कॉर्नर्स पे अलग-अलग बनाने की कोशिश की है, उनका साइज़, उनका लेंथ जो है वो डिफरेंट है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल करने की कोशिश की है, जैसे कि अगर किसी को नहीं बनाना आता तो वो ईज़िली उसको ड्रॉ कर सकें। तो यहाँ पर जो है वो सेम है। मैं कोशिश करती हूँ कि उनको एक सेम करने की कोशिश करूँ ताकि वो है वो अच्छे लगें, लुक उसकी जो है वो उस बाहर आए, ताकि देखने में भी अच्छी लगे, उसको बनाने में बेशक वो डिफ़िकल्ट होते हैं लेकिन एक अच्छी लुक देते हैं। यहाँ पर एक जो है वो मैंने एक बेल क्रिएट करने की कोशिश की है, जैसे कि वो एक प्लांट टाइप जो होती है वैसी। यहाँ पर मैंने दोनों कॉर्नर्स पे एक सिंपल लुक देने की कोशिश की है, जिसमें हम छोटे छोटे फ्लावर्स उसको स्काई ब्लू और डार्क ब्लू के साथ उसको मैंने कम्बिनेशन दिया है। यहाँ पर जो है वो मैंने एक रेड रोज़ बनाने की कोशिश की है। यहाँ पर एक सिंपल सिर्फ एक कॉर्नर्स पे मैंने बनाने की कोशिश की है। अगर किसी को सेम करने की दोनों कॉर्नर्स पे या चारों कॉर्नर्स पे सेम नहीं बना सकता तो वो एक कॉर्नर में बना कर देन उसको एक सिंपल लुक क्रिएट कर सकता है। यहाँ पर जो है वो मैंने सिंपल आपको देख सकते हैं कि वो एक लाइन है सर्कल्स बनाने की कोशिश, सर्कल्स बनाए हैं। और यहाँ पर मैं आप, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक ही फ्लावर है, एक ही तरह के लीफ हैं, उसको बस एक रिपीट करने के बाद एक सिंपल बॉर्डर के शेप में मैंने बना दिया है। यहाँ पर थोड़े से ना रेनबो कलर्स मैंने यूज़ किए हैं, उस उनको जो है वो रफ़ कलर करने की कोशिश की है ताकि एक रफली थोड़ी सी ना आए, लुक आए और वो अच्छे में दिखने में भी अच्छे लगते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक छोटे से बटरफ्लाई है और वो बैठी है मतलब कि फ्लावर्स के ऊपर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसको एक मैंने क्राउन, किंग क्राउन जो है उसको मैंने चारों बॉर्डर्स पे लाने की कोशिश की है। और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है हम एक ही पैटर्न को मैंने रिपीट किया हुआ है। यहाँ पर चारों कॉर्नर्स पे मैंने फ्लावर्स बनाए हैं एक ही तरह के, जैसे कि वो आप देख सकते हैं कि पर्पल कलर की एंड then leaf और उसको एक बेल बना दी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिंपल चारों कॉर्नर ये डिफरेंट है। आप अगर गौर करें तो आपको डिफरेंट नज़र आएगा, लेकिन वैसे हमें कोई आइडिया नहीं होता। ये भी सेम पैटर्न है, बस उसको कलर मैंने कलर्स टचअप जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट दिया हुआ है, इसलिए आपको डिफरेंट नज़र आ रहे होंगे। यहाँ पर दोनों कॉर्नर्स पे मैंने सेम करने की कोशिश की है, छोटे छोटे फ्लावर्स हैं एंड then उसको एक कंप्यूटराइज बनाने की कोशिश की है। ये जो डिज़ाइन है ये बहुत जो है वो स्मॉल जो छोटा छोटा नज़र आता है ना, अगर हम देखें तो ये एक फ्लावर्स हैं, उसको बस मैंने थोड़ा सा हाथ जो है वो थोड़ा तंग किया हुआ था ताकि वो ना एक लुक बाहर आए, तो लेकिन टाइम लगता है, लेकिन अच्छा लगता है देखने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिंपल फ्लावर्स हैं, उसको बस मैं एक कंप्यूटराइज टच देने की कोशिश की है। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि मैंने कोई कंप्यूटराइज नहीं बनाया, कुछ भी मतलब कहीं से हेल्प नहीं ली, अपनी जस्ट हैंडमेड क्रिएशन है मेरी। मैं खुद इसको ड्रॉ करती हूँ, खुद आइडियाज़ लेती हूँ, खुद बनाती हूँ। ये कोई मतलब कॉपी नहीं है, कहीं से देखा नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत आइडियाज़ मैं कहीं से मतलब कि जैसे कि बेड शीट्स हो गई, इनविटेशंस कार्ड हो गए, इनसे थोड़ा थोड़ा बहुत आइडिया लेती हूँ। अदरवाइज़ यहाँ से मुझे मतलब इस टोटली क्रिएशंस मेरी जो है वो अपनी खुद की हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने एक जाल टाइप उसको वो टच देने की कोशिश की है। ये बहुत क्रिएट कर अच्छा लगता है, बहुत देखने में आँखों को अच्छा लगता है, दिल को अच्छा लगता है, लेकिन बनाने में मेहनत लगती है। ज़ाहिर बात है, हर इंसान को पता है कि हैंडमेड कुछ भी तैयार हो, छोटी सी छोटी चीज़ को भी बनाने में टाइम और मेहनत दरकार होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक येलो टच देने की कोशिश की है चारों बॉर्डर्स पे और उसको जो जाल टाइप उसको लाइंस हैं वो बनाने की कोशिश की है। ये एक बहुत ही सिंपल है, जिसमें मैंने सिर्फ हार्ट है एंड देन उसको एक बीड्स टाइप देने की कोशिश की, जैसे रिंग होता है। ये चारों कॉर्नर्स पे आप देख सकते हैं कि सेम फ्लावर्स हैं। तो ये थोड़ा बहुत आइडिया जो है वो मैं इनविटेशन कार्ड से लेती हूँ और बस उसी को जो है वो मैं बॉर्डर्स के शेप में क्रिएट कर देती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सिंपल जो है चारों कॉर्नर्स पर वो है और देन लाइंस हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ये डिज़ाइन जो है वो टोटली मतलब कि हैंडमेड है। इसके अलावा मतलब मैं आपको बार बार ये बता रही हूँ कि ये मैंने कॉपी कहीं से नहीं किया, ये मेरा टोटली हैंडमेड है, कुछ भी नहीं किया। यहाँ पर एक चार्ट जो है वो थोड़ा सा उल्टा रखा गया है। ये थोड़ा सा ग्रास टाइप जो है और एक बुके टाइप जो है ऊपर बटरफ्लाई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों साइड पे मैंने एक बेल टाइप बनाने की कोशिश की है और उसको एक सिंपल सा टच देने की कोशिश की है। और कोशिश की, अगर आपने बनाना है तो कोशिश करें कि ये सारी चीज़ें जो है अगर कॉर्नर्स में आपने बनानी है तो वो एक जैसी नज़र आए। थोड़ा सा भी अगर छोटा बड़ा हो जाता है तो वो दिखता है और वो बुरा भी लगता है। यहाँ भी एक बेल है और साथ में मैंने रेनबो कलर्स का टच देने की कोशिश की है। यहाँ पे फ्लावर्स हैं ऑरेंज कलर के, ये थोड़ा सा आर्टिफिशियल बनाने की कोशिश की, जैसे आर्टिफिशियल हैंड जो होते हैं वो फ्लावर्स होते हैं वैसा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये दोनों जो हैं वो पिंक का शेड है। तो दोनों एक साइड पे मैंने मतलब कि वो।